नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद आप सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बड़े बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। आप जानते हैं दोस्तों, हम अपने चैनल के माध्यम से UPPCS और RO ARO के प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं और ये आज का जो हमारा प्रैक्टिस सेट है ये हो जाता है हमारा तीन नंबर। इससे पहले अगर आपने टेस्ट नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल पर विजिट करेंगे, वहाँ आपको प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे UPPCS RO ARO के और Uttar Pradesh Special की वीडियो भी मिल जाएगी जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगी। करंट अफेयर की सीरीज भी हम चला रहे हैं, तो चलिए देर ना करते हुए शुरू कर लेते हैं आज की हमारी वीडियो। ये टेस्ट नंबर हो जाता है तीन। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए, इंपॉर्टेंट टेस्ट हो जाता है ये और टेस्ट नंबर हो जाता है हमारा तीन। इसी तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे आपको आपकी परीक्षा में। सबसे पहले बात करेंगे क्वेश्चन नंबर एक की। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और सही उत्तर का जो है कोड से चयन करना है, कौन सा हो जाएगा। इधर आपकी सूची एक हो जाती है, इधर आपकी दी गई है सूची दो। कौन कौन से इनमें से आपके हो जाते हैं करेक्ट, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले दिया गया है आपका ये मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो किससे संबंधित हो जाएगा? तो मोहनजोदड़ो संबंधित हो जाता है ये आपका बड़े अन्नगार से। मोहनजोदड़ो में एक बड़ा अन्नगार मिला है, ये आप सभी जानते हैं। लोथल की बात करेंगे तो लोथल किससे संबंधित हो जाएगा? तो लोथल संबंधित हो जाता है ये ईंटों से बने जो गोदीवाड़ा मिला है वो मिला है आपका लोथल में। कालीबंगा की बात करेंगे तो कालीबंगा में ये मिल जाता है आपका नगर दुर्ग और किले। कालीबंगा की बात करेंगे तो कालीबंगा में आपको मिल जाता है नगर दुर्ग और निचली बस्ती मिल जाती है कालीबंगा में। और सुतकांगे डोर की बात करेंगे तो ये हो जाता है नगर दुर्ग किले और बंद निचली बस्ती जो मिल जाती है ये मिल जाती है आपकी सुतकांगे डोर में। ठीक है, इस तरह से आप इसको याद रखेंगे तो ए का दो, बी का ए का दो दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर बी में, और बी का हो जाता है दो, सी का हो जाता है एक और डी का हो जाता है हमारा चार। ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। इसी तरह के क्वेश्चन मिलते हैं आपको आपकी परीक्षा में देखने को। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा दो, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? यह आपसे पूछा गया है असत्य कथन कौन सा है। तो असत्य कथन इनमें से सबसे पहले देखेंगे सिंधु सभ्यता से प्राप्त मोहरों पर पीपल की आकृति मिली है, तो ये तो आपका करेक्ट हो जाएगा। पीपल की आकृति मिली है आपकी सिंधु सभ्यता से प्राप्त मोहरों पर, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद सिंधु घाटी की शासन व्यवस्था ओलिगार्की की थी, ये भी करेक्ट हो जाएगा। पंजाब का ददेरी एक परवर्ती हड़प्पा स्थल नहीं है, तो ये कहीं ना कहीं गलत हो जाएगा, ये नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। जबकि पंजाब का जो ददेरी एक परवर्ती हड़प्पा स्थल है, यहाँ दिखाया गया है नहीं, तो ये हो जाता है आपका गलत। असत्य आपसे पूछा गया तो सी आपका हो जाता है असत्य क्वेश्चन। और सिंधु घाटी के लोग मातृशक्ति में विश्वास करने के साथ पशुपति की पूजा भी करते थे, तो ये भी हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। तीन आपके सही दिए गए हैं और एक आपका हो जाता है असत्य, और ये हो जाता है आपका सी।
क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा तीन, सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है। सिंधु घाटी सभ्यता जो है ये किसके लिए जानी जाती है, ये आपको बताना है। तो ये जानी जाती है अपने नगर नियोजन के लिए। बिल्कुल, जो नगर नियोजन है वो सबसे बढ़िया था आपका सिंधु घाटी सभ्यता में। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के लिए ये भी करेक्ट हो जाएगा। जो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा है ये सिंधु घाटी सभ्यता के ही शहर हैं। अपने कृषि संबंधी कार्य के लिए, कृषि की जो कार्य है ये भी आपको मिल जाता है देखने को हड़प्पा में। और कालीबंगा से कृषि के साक्ष्य भी मिले हैं आपके सिंधु घाटी सभ्यता से। कहाँ से मिले हैं कृषि के साथ? तो ये मिले हैं आपके कालीबंगा से। ठीक है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, सारे आपको देख लेने हैं। इसके बाद बात करेंगे अपने उद्योगों के लिए। तो उद्योगों की अगर बात करते हैं तो वहाँ पर जो ईंट के भट्टे भी मिले हैं, देखने को मिले हैं, जो ईंट पकी हुई होती थी उनके भट्टे मिले हैं। मन के भी मिले हैं, ठीक है, मन का जिनकी आप जो है माला बनती है वो मन के मिले हैं। और सूती वस्त्र के जो है उद्योग भी मिले हैं, ठीक है, कपास का जो है वहाँ पर उनको पता चल गया था कपास का, तो वहाँ से जो है सूती वस्त्र भी वस्त्र भी उन्होंने बनाने शुरू कर दिए थे। इस तरह से तो आपके सारे जो है करेक्ट हो जाते हैं और सभी करेक्ट दिए गए हैं, ये एक दो तीन चार करेक्ट हो जाएंगे, तो उपरोक्त सभी हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आ जाता है चार, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन हो जाएगा जो इनमें से सही सुमेलित नहीं है? हड़प्पा का जो उत्खनन है ये हो जाता है आपका दयाराम साहनी जी के द्वारा। लोथल की बात करेंगे, इसके जो उत्खनन करता है ये हो जाते हैं आपके एस आर राव। सुत कोटड़ा की बात करेंगे, ये हो जाते हैं आपके जेपी जोशी, ये भी करेक्ट हो जाएगा। और धोलावीरा के जो है बी के थापड़ नहीं है, ये हो जाता है आपका गलत। ठीक है, तो धोलावीरा के अगर बी के थापड़ नहीं है तो कौन हो जाएंगे? धोलावीरा के हो जाएंगे आपके आर एस बिष्ट, ये आपको नाम याद रखना है। आर एस बिष्ट हो जाते हैं उत्खननकर्ता धोलावीरा के। आपसे पूछा गया था कौन सा सुमेलित नहीं है, तो डी हो जाएगा जो आपका सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा पाँच, एक मुद्रा पर एक व्यक्ति बाघ से लड़ता हुआ अंकित है, यह किस हड़प्पा स्थल से प्राप्त हुई है? एक मुद्रा पर एक व्यक्ति जो है बाघ से लड़ रहा है और ये जो है किस हड़प्पा स्थल से प्राप्त हुई है ये मोहर, ये आपको बताना है। तो ये जो मिली है मोहर, ये मिली है आपकी मोहनजोदड़ो से। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, और इसमें जो है कुछ मुद्राएं और भी हैं जिसमें जैसे अर्ध मानव है, एक आधा मानव है, वो जो है पशु से बाघ पर आक्रमण करते हुए दिखाया गया है। ये भी कहाँ से मिल जाता है? ये भी आपको मोहनजोदड़ो से मिल जाता है। ठीक है, इस तरह से भी आपको याद रख सकते हैं। और आपसे यही पूछ लिया जाएगा, बाघ पर आक्रमण करते हुए जो आदमी का चित्र है, मुद्रा है एक व्यक्ति की, वो कहाँ से प्राप्त हुई है? तो ये प्राप्त हो जाती है आपकी मोहनजोदड़ो से।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा सिक्स। यहाँ भी जो है सूची एक को सूची दो से मिलाना है और सही उत्तर का जो है चयन करना है। इधर आपके स्थल दिए गए हैं और इधर आपकी नदी दी गई है, कौन सा स्थल किस नदी से संबंधित है ये आपको बताना है। तो सबसे पहले बात करेंगे हड़प्पा की, और सबसे जो बढ़िया तरीका इन क्वेश्चन को करने का वो है जो आप जानते हैं केवल उसी को सबसे पहले पकड़ लीजिए। तो हड़प्पा को हम जानते हैं, हड़प्पा जो है रावी नदी के किनारे स्थित हो जाता है। तो ए का हो जाता है तीन, और ए का तीन केवल एक ही ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इसके बाद बी का हो जाता है चार, बी का चार हो जाएगा, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे हो जाएगा। कालीबंगा की बात की गई है तो कालीबंगा हो जाता है ये घग्गर नदी के किनारे, और सुतकांगे डोर जो है ये दस्क नदी के किनारे हो जाता है, ठीक है। इस तरह से ए का तीन हो जाएगा, बी का चार, सी का एक और डी का हो जाता है आपका दो, ठीक है। ये हो जाता है इसका correct answer, option number A is the correct. सात नंबर की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। असत्य कथन आपसे पूछा गया है, यहाँ पर भी असत्य कथन आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा सात। सबसे पहले बात करेंगे साइन बोर्ड का जो मॉडल है वो धोलावीरा से प्राप्त हुआ है, तो ये तो करेक्ट हो जाएगा। जो साइन बोर्ड है उसका जो मॉडल है वो धोलावीरा से प्राप्त हुआ है। कालीबंगा से भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदा के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं, ये भी करेक्ट हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता में मोहरों के निर्माण के लिए सेलखड़ी, कांचली मिट्टी और लोहे का उपयोग किया जाता है। देखिए इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से आपको देखना है, ये जो पॉइंट है यहीं से आप इसको पकड़ सकते हैं, इसमें क्या गलती दी की गई है, ठीक है। तो सेलखड़ी तक तो ये ठीक है, कांचली मिट्टी तक भी ठीक है, लेकिन आप जानते हैं लोह तक का जो लोह है उसका ज्ञान जो है सिंधु घाटी की सभ्यता को नहीं था, वहाँ के लोगों को लोहे का ज्ञान नहीं था। वहाँ के लोगों को तांबे का ज्ञान था, चांदी का भी ज्ञान था और टीन का भी ज्ञान था, ठीक है। ये तीनों चीज़ों का उनको ज्ञान था और इसके अलावा जो है लोहे का ज्ञान उनको नहीं था। तो इसी तरह से आप छोटे-छोटे जो है पॉइंट हैं वो गलत करके आपसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और इन्हीं को जो है आपको पकड़ना है, ठीक है। प्रैक्टिस सेट का मतलब यही होता है, आप जो है छोटी-छोटी चीज़ पकड़ें और एग्जाम में जो है उसको क्लियर करें, ठीक है। आपसे पूछा गया असत्य कथन तो सी हो जाता है आपका असत्य कथन, क्योंकि लोहे का ज्ञान जो है वहाँ के व्यक्तियों को या वहाँ के लोगों को नहीं था। सोर तुगोई और मुंडीगाक अफगानिस्तान के प्रमुख हड़प्पे स्थल हैं, तो ये भी हो जाता है करेक्ट। ये सोर तुगोई जो लिखा हुआ है ना, इसको आप अपने माइंड में सेट कर लीजिए, यहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सोर तुगाई कहाँ का एक हड़प्पा का प्रमुख शहर है, तो ये हो जाता है अफगानिस्तान का। इसके बाद आठ नंबर हो जाता है हमारा, निम्नलिखित वक्तव्य पर विचार करना है और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का भी आपको चयन करना है। इस तरह के क्वेश्चन सबसे ज़्यादा मिलते हैं देखने को आपकी परीक्षा में, ताकि आपका समय ज़्यादा वेस्ट हो। सबसे पहले पॉइंट नंबर एक हो जाता है, हड़प्पे तोल का जो अनुपात है एक दो चार आठ के क्रम में था, यानी ये जो है डबल हो जाता है, एक का दुगना दो, दो का दुगना चार और चार का दुगना आठ, कुछ इस तरह से जो है दिया हुआ था, तो ये तो हो जाता है आपका करेक्ट।
इसके बाद धोलावीरा से हड़प्पा लिपि में बहुत बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ एक लघु अभिलेख प्राप्त हुआ है, तो ये भी प्राप्त हुआ है लघु अभिलेख, और ये धोलावीरा से मिला हुआ है। चंद हुदड़ों के उत्खनन का निर्देश जो है जे एच मैके ने दिया था, ये भी करेक्ट हो जाता है। जो चंद हुदड़ो है उसके उत्खनन का जो निर्देश है ये जे एच मैके ने दिया था। चंदुड़ों से झूकर और झांकर संस्कृति के साक्ष्य मिले हैं, ये भी करेक्ट हो जाता है। और ये जो झूकर और झांकर है संस्कृति है, इससे भी आपका क्वेश्चन इंडिविजुअल करके भी आपको दे दिया जाएगा या डायरेक्ट भी आपसे पूछ लिया जाएगा झूकर और झांकर संस्कृति कहाँ से संबंधित है, तो ये चंदूदड़ों से संबंधित हो जाती है। और इस तरह से जो है आपके चारों ऑप्शन जो हैं ये आपके दिए गए हैं करेक्ट, यानी वन टू थ्री फोर ये आपके सभी सही हो जाते हैं। आपसे पूछा गया सही कौन सा, तो उपरोक्त सभी जो हैं ये हो जाते हैं सही। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा नाइन, निम्नलिखित समूह में कौन सा समूह मोहनजोदड़ो की पशुपति मोहर पर अंकित है? कौन सा हो जाएगा मोहनजोदड़ो की पशुपति मोहर पर अंकित? अगर आप किसी क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और अपनी तैयारी को परख भी सकते हैं। फिलहाल आपको बताना है क्वेश्चन नंबर नौ का जो करेक्ट आंसर है क्या हो जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाता है आपका व्याघ्र, यानी इसको कहा जाएगा चीता, बाघ, गेंडा, भैंसा और हाथी। ये जो चार आपको दिए गए हैं ये चारों जो संबंधित हो जाते हैं मोहनजोदड़ो की पशुपति की मोहर पर। और इमेज के माध्यम से भी जो है हम दिखाने का प्रयास करेंगे आपको। एक तरफ जो है ये बाघ दिया गया है, इसके बाद ये हाथी दिया गया है, एक तरफ आपका गेंडा हो जाता है और यहाँ पर आपका ये बैल दिया गया है। और ये जो है एक योगी जी बैठे हैं और ये आसन की मुद्रा है, ठीक है, ये कोई सी मुद्रा में बैठे हुए हैं और इनके सिर पर जो है त्रिशूल की जो है ये इस तरह से लगी हुई है, ये भी आपको याद रखना है। यहाँ से भी आपसे पूछ लिए जाते हैं क्वेश्चन। आपसे पूछा जाएगा कितने जानवर हैं, उनमें से आपको दे दिया जाएगा, ठीक है, जिस तरह से इस ऑप्शन में दिया गया है, ठीक है, उसमें जो है एक गलत कर देगा और बाकी जो है सही कर दिए जाएंगे, ठीक है, इस तरह से आपसे पूछे जाते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा दस, निम्नलिखित में से कूट का उपयोग कर सत्य कथन का चयन कीजिए। कूट का प्रयोग करना है और सत्य कथन आपको बताना है कौन सा हो जाएगा। तो सबसे पहले दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर ए, हड़प्पा सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल जम्मू कश्मीर में स्थित मांडा है, जो चेनाब नदी के तट पर स्थित है। ये पूछा गया है आपका, ये कुछ इस तरह से सिंधु घाटी सभ्यता हो जाती है, तो सबसे उत्तरी आपको पूछा गया है, तो उत्तर में हो जाता है आपका ये मांडा, उत्तर में हो जाता है मांडा और ये हो जाता है आपका चिनाब नदी पर स्थित हो जाता है, तो ये तो आपका हो जाता है करेक्ट। इसके बाद आलमगीरपुर हड़प्पा सभ्यता का सबसे दक्षिणतम स्थल है, जो परवारा नदी के किनारे पर है। तो आलमपुर, आलमपुर की जो स्थिति है वो हो जाती है आपकी यहाँ पर पूर्वी स्थिति हो जाती है आलमपुर की, और यहाँ दिखाया गया ऑप्शन में कि दक्षिण है, तो ये तो कहीं ना कहीं गलत हो जाता है, दक्षिण में आ जाता है आपका दैमाबाद, और दैमाबाद कहाँ हो जाता है तो ये हो जाता है आपका महाराष्ट्र में, ठीक है। इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। और दूसरा जो ऑप्शन है ये हो जाता है आपका गलत। आपसे पूछा गया सही कौन सा है तो केवल एक हो जाता है जो आपका सही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। और कुछ इस तरह से जो है ये दिखाया गया है इमेज के माध्यम से, इस तरह से भी आपको इसको याद रख सकते हैं। ट्रिक बनाकर भी आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। ट्रिक क्या हो जाएगी, ट्रिक आप अपने आप से भी बना सकते हैं। और एक ट्रिक इसकी हो जाती है कुछ इस तरह से जो है ये दिखाया गया है। तो ये हो जाता है आपका मांडा, मांडा का लेते हैं हम माँ, यहाँ हो जाता है दैमाबाद, दामा का बाद लेते हैं हम दा ले लेते हैं दैमाबाद का। और सुतकांगे डोर जो है ये आपका हो जाता है बलूचिस्तान में, ठीक है। ये आपका सू ले लेते हैं और आ ले लेते हैं आलमगीरपुर का जो आपका है मेरठ में, ठीक है। आलमगीरपुर मेरठ जिले में हो जाता है उत्तर प्रदेश के, और ये हिंडन नदी के किनारे हो जाता है। इस तरह से आप ट्रिक बना लेते हैं मादा सुआ, ठीक है। ट्रिक कुछ भी हो सकती है, केवल आपको याद रखने के लिए ये चीज़ें बताई जाती हैं, ठीक है। और यहाँ जो है दिखाया भी गया है कुछ इस तरह से। सबसे अगर बात करेंगे उत्तरी की तो ये मांडा हो जाता है, ये जम्मू कश्मीर में हो जाता है चिनाब नदी के किनारे। सबसे पूर्वी की बात करेंगे आलमगीरपुर हो जाता है हिंडन नदी के किनारे और ये मेरठ उत्तर प्रदेश में हो जाता है। इसके बाद दैमाबाद की बात की गई है, ये महाराष्ट्र में हो जाता है परवरा नदी के किनारे। और बात करेंगे अगर वेस्ट की तो ये हो जाता है सुतकांगे डोर और ये बलूचिस्तान हो जाता है दास्क नदी के किनारे, ठीक है। ये नदियाँ भी सारी याद रखनी है, इनसे भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपसे पूछ लिया जाएगा जो आलमगीरपुर है सिंधु सभ्यता, सिंधु सभ्यता का स्थान वो किस नदी के किनारे है, तो ये हो जाएगा हिंडन नदी के किनारे। इसी तरह से इंडिविजुअल करके आपसे ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा इलेवन, मोहनजोदड़ो के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। यहाँ भी आपसे पूछा गया कौन सा असत्य हो जाएगा कथन, वो आपको बताना है। तो सबसे पहले दिया गया है मोहनजोदड़ो का सिंधी भाषा में अर्थ मृतकों का टीला है, तो ये तो सभी जानते हैं, वनडे एग्जाम में काफ़ी ट्रेंड करता है ये वाला क्वेश्चन, मृतकों का टीला जो है इसको कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मोहनजोदड़ो बार बार आने वाली बाढ़ के कारण नष्ट हो गया है। तो इसके जो है कई सारे जो है कारण लिखे गए हैं, लेकिन ऑप्शन में दिया गया है बाढ़ के कारण, तो बाढ़ भी एक उसमें से कारण दिखाया गया है। किसी ने कहा है कि वो युद्ध की वजह से हुआ, किसी ने कहा है बाढ़ की वजह से हुआ, किसी ने कहा कि मौसम परिवर्तन हो गया था। तो ये अलग अलग तर्क दिए हैं अलग अलग वैज्ञानिकों ने, ठीक है। लेकिन हमें जो है मानना है ऑप्शन के हिसाब से, तो बाढ़ के कारण जो है यहाँ दिखाया गया है नष्ट हो गया था। ऑप्शन नंबर एक भी सही है, बी भी सही है। इसके बाद इसकी खोज दयाराम साहनी के द्वारा 1922 में की गई थी, तो ये कहीं ना कहीं गलत हो जाता है। दयाराम साहनी के द्वारा शायद इसकी खोज नहीं की गई है, इसकी खोज की गई है आपकी, और इसकी जो खोज है वो की गई है आपकी राखल दास बनर्जी के द्वारा, ठीक है। राखल दास बनर्जी के द्वारा इसकी खोज की गई है। तो ये जो दयाराम साहनी दिया गया है ये आपका हो जाता है गलत, गलत ही आपसे पूछा गया है तो सी हो जाता है जो आपका गलत दिखाया गया है। और यह सिंध पाकिस्तान के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर है, तो ये भी हो जाता है आपका करेक्ट। आपसे पूछा गया था असत्य, तो केवल सी है जो इसमें से आपका हो जाता है असत्य।
क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा बारह। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, सारे आपको देख लेना है। क्वेश्चन का अगर आप किसी का आंसर जानते हैं तो आप हमें बता सकते हैं। अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं अपनी तरफ से हमारी वीडियो को और बेहतर करने के लिए, तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम उस पर जल्द ही कार्रवाई करेंगे। फिलहाल क्वेश्चन नंबर बारह हो जाएगा, नीचे दिए कूट के माध्यम से सही कथन का चयन कीजिए। नीचे कूट दिया गया है, उसके माध्यम से जो है सही कथन का जो है आपको चयन करना है। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है, अब इस संबंध में काफ़ी कम संदेह है कि सिंधु घाटी सभ्यता के कतिपय पहलू द्वितीय और प्रथम सहस्राब्दी के संस्कृति में मिलते हैं। तो ये हो जाता है आपका करेक्ट आंसर, ठीक है, ये करेक्ट आंसर हो जाता है। इसके बाद ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सभ्यता के बीच प्रारंभिक हैती सभ्यता के अस्तित्व को अब नहीं माना जाता है। तो ये भी हो जाता है आपका करेक्ट। जो हैती सभ्यता है इससे काफ़ी क्वेश्चन बनते थे, अब बहुत कम क्वेश्चन जो है इससे आने लगे हैं, ठीक है। इस तरह से दोनों करेक्ट हो जाते हैं और दोनों करेक्ट दिए गए हैं आपके ऑप्शन नंबर सी में, एक और दो दोनों आपके हो जाते हैं करेक्ट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन आपसे पूछा गया कौन सा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा तेरह, लाजा होम संबंध विवाह अनुष्ठान से था, तो ये तो करेक्ट हो जाएगा। जो लाजा होम है इसका संबंध जो है ये विवाह अनुष्ठान से हो जाता है। सभा और समिति को अथर्ववेद में पुत्रियों की संज्ञा दी गई है, ये भी करेक्ट हो जाएगा। जो सभा और समिति है ये अथर्ववेद में दो पुत्रियों की संज्ञा इनको दी गई है। ऐतरेय ब्राह्मण में एक पिता को अपने पुत्र को बेचने का वर्णन किया गया है, ये भी करेक्ट हो जाएगा। तीन आपके करेक्ट हो जाते हैं तो चौथा तो आपका ऑटोमेटिक ही गलत हो जाएगा। वैदिक काल में वरुण को देवता और मनुष्य के बीच के मध्यस्थ देवता माना जाता है, तो ये हो जाता है आपका गलत। ये जो वरुण है, वरुण देवता जो है नहीं थे, मनुष्य और देवताओं के बीच की कड़ी, तो ये माना जाता था आपका अग्नि को, ठीक है। अग्नि देवता को माना जाता था वैदिक काल में। वरुण देवता और मनुष्य के बीच की कड़ी, या जो इनकी जो मध्यस्थता करते थे, जो इनके बीच में जो है आकर जो है वार्तालाप करते थे, तो ये हो जाते थे आपके अग्नि देवता, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन से वैदिक देवता का उल्लेख बोगस गोई अभिलेख में मिलता है? ये बोगस गोई है, ये आपको याद रख लेना, ये बार बार आपकी परीक्षाओं में पूछा जाता है और ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। चाहे आपको वन डे एग्जाम में पूछ लिया जाएगा या आपको डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा बोगस गोई का संबंध किससे है, तो वैदिक देवता का उल्लेख जो बोगस गोई अभिलेख में मिलता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा फोर्टीन और इसका जो करेक्ट आंसर है तो ये हो जाता है आपका इंद्र, मित्र, नासत्य और वरुण, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर।
इसके बाद हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन आपको पूछा गया कौन सा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा पंद्रह, श्रीमद् भगवत गीता महाभारत के भीष्म पर्व का अंग है, ये हो जाता है बिल्कुल करेक्ट। स्तूप का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है, ये भी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद ऋग्वेद में धनी व्यक्ति के लिए गोपथ शब्द का प्रचलन था, ये भी आपका हो जाता है करेक्ट। जब तीन करेक्ट हो जाएंगे तो चौथा जो है ये आपका अपने आप में ही गलत हो जाएगा। ऋग्वेद में सूर्य देवताओं को रुद्र का पुत्र माना जाता है, तो ये आपका हो जाता है गलत। और सूर्य को जो है ये अदिति का पुत्र माना जाता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, अदिति का पुत्र माना जाता है सूर्य को, ठीक है। तो आपसे पूछा गया था असत्य कथन, तो डी हो जाता है जो आपका हो जाता है असत्य। सोलह नंबर पूछा गया है क्वेश्चन आपसे, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और सही उत्तर का भी आपको चयन करना है। सूची एक से मिलानी है आपको सूची दो। तो यहाँ दिया गया है ऋग्वेद, ऋग्वेद किससे संबंधित हो जाएगा? तो ऋग्वेद संबंधित हो जाता है ये आपका होत्र से। इसमें भी आपको जो है एक पता होना चाहिए, उसी से आप सारे आंसर लगा सकते हैं। तो सबसे पहले ए का हो जाता है तीन, और यजुर्वेद जो है इसका जो संबंध है ये आपका हो जाता है आदर्श से। सामवेद का संबंध हो जाता है उद्गान से, और अथर्ववेद का संबंध हो जाता है ब्राह्मण से। ये अथर्ववेद और ये ब्राह्मण ये आपको याद रखने, यहाँ से भी आपके बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस तरह से ए का तीन हो जाएगा, और ए का तीन तो केवल एक ही ऑप्शन में दिखाया गया है। बी का चार हो जाएगा, सी का एक हो जाएगा और डी का हो जाता है आपका दो, और इस हिसाब से ऑप्शन नंबर ए हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारा सत्रह नंबर, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है तो दिए गए कोड से भी आपको सही उत्तर चुनना है। यहाँ भी आपकी सूची एक और सूची दो दी गई है, तो चलिए देख लेते हैं। छांदोग्य की बात करेंगे, ये किससे संबंधित हो जाएगा? तो छांदोग्य जो है ये आपका संबंधित हो जाता है आपका तत्व मस असी से। बृहदारण्यक ये अहम ब्रह्मसी से संबंधित हो जाएगा। मांडुक्य ये अयम आत्मा ब्रह्मा से संबंधित हो जाएगा, और मुंडोपनिषद जो है ये आपका सत्यमेव जयते से संबंधित हो जाता है, ठीक है। इस तरह से ए का एक हो जाएगा, बी का दो हो जाएगा, सी का तीन और डी का हो जाता है आपका चार। ऑप्शन नंबर सी हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा अट्ठारह, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का भी आपको चुनाव करना है। कौन सा जो है किससे संबंधित हो जाएगा ये आपको बताना है। सूची एक में आपको दी गई हैं जो है नदियों के पुराने नाम, और सूची दो में आपके दिए गए हैं नए नाम।
सूची एक में पुराने नाम दिए गए हैं, सूची दो में नए नाम दिए गए हैं। तो सबसे पहले आपको एक पकड़ना है, उसी से आपको जो है लगा लेना है। तो सबसे पहले हमें पता है जो कुंभा है ये काबुल से संबंधित हो जाती है, सी का चार हो जाएगा और सी का चार केवल एक ही ऑप्शन में दिया गया है, ये हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। विपाशा की बात करेंगे, वैसे विपाशा और वैसे हो जाता है व्यास, इस तरह से आप इसको मैच कर सकते हैं। पुरुषनी रावी से संबंधित हो जाती है और अस्कनी सी यानी चिनाब से संबंधित हो जाती है। इस तरह से ए का दो हो जाएगा, बी का तीन हो जाएगा, सी का चार और डी का हो जाता है आपका एक। ऑप्शन नंबर बी हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारा उन्नीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन, क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा उन्नीस। तो सर सत्य यहाँ पूछा गया आपसे असत्य कथन कौन सा हो जाएगा। सरस्वती एवं विपाशा नदी के मध्य भूमि को ब्रह्मवर्त कहा जाता है, तो ये तो आपका गलत हो जाएगा। सरस्वती और विपाशा नदियों के मध्य की भूमि जो है वो ब्रह्मवर्त नहीं कही जाती है। तो ये जो नदी है ये कही जाती है सरस्वती और घग्गर नदी के बीच के जो भूमि है उसको ब्रह्मवर्त कहा जाता है, ठीक है। यहाँ विपाशा की जो है जो है घग्गर आएगा, ठीक है। इसके बाद वैदिक युग की सबसे प्राचीन संस्था विदर्भ है, ये भी करेक्ट हो जाएगा। अयोध्या का सर्वप्रथम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है, ये भी करेक्ट हो जाएगा। और बाल खिल्ले का संबंध ऋग्वेद से है, ये बाल खिल है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये भी आपको याद रख लेना है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है वो अपने आप में इंपॉर्टेंट ही है। बाल खिल्ले से भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, UPPCS में भी पूछे गए हैं, RO में भी पूछे गए हैं और आपके उससे अलग परीक्षाओं में भी ये पूछ लिया जाता है। आपसे पूछा गया था असत्य, तो ए हो जाता है जो आपका हो जाता है असत्य। इसके बाद हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर बीस, निम्नलिखित कूट का उपयोग कर सत्य कथन का चयन कीजिए। सत्य कथन का चयन करना है निम्नलिखित कूट का उपयोग करके। तो सत्य कथन आपको बताना कौन सा हो जाता है। ऋग्वेद में निष्ग्रीव एक वस्त्र का प्रकार था, तो ये तो हो जाता है आपका गलत। जो निष्कग्रीव है वो एक वस्त्र का प्रकार नहीं था, ये किसका प्रकार था? तो जो निष्कग्रीव है ये एक हो जाता है गहने का प्रकार, ठीक है। ये आभूषण हो जाता है, इसको आप गहना कह सकते हैं चाहे आभूषण कह सकते हैं, ठीक है। निष्क ग्रीव, ये ग्रीव जो है कहीं ना कहीं आपका जो गर्दन से संबंधित हो जाता है और ये निष्क ग्रीव जो है ये गर्दन में पहनने वाला एक गहना हो जाता है, ठीक है। इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। तो ये तो आपका हो जाता है इनकरेक्ट। सोनक और पैपलाद अथर्ववेद की शाखाएं हैं। जो सोनक है और पैपलाद है ये आपकी अथर्ववेद की शाखाएं हैं, तो ये हो जाता है आपका करेक्ट।
गविष्टि गायों के लिए युद्ध होने वाला युद्ध हो जाता है, ये भी करेक्ट हो जाएगा। जो गविष्टि है ये गायों के लिए होने वाला युद्ध को गविष्टि कहा जाता है। अथर्ववेद एक कर्मकांडी वेद है, ये गलत हो जाएगा। जो अथर्ववेद है एक कर्मकांडी वेद ये नहीं है। तो आपसे पूछा गया था करेक्ट कौन कौन से, तो दो हो जाएगा और तीन हो जाएगा, और दो तीन किस में दिए गए हैं, तो ये दिए गए हैं ऑप्शन नंबर सी में, ठीक है। यही हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। गविष्टि गायों के लिए होने वाला प्रथम युद्ध है। इस पर आप इंपॉर्टेंट लगा सकते हैं, ये डायरेक्ट भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा गविष्टि का। इसके बाद हो जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर 21, और यहाँ भी जो है दिखाया गया है सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सबसे पहले बात की गई है ऋग्वेद की, तो ऋग्वेद ये किससे संबंधित हो जाएगा, तो ऋग्वेद संबंधित हो जाता है ये आपका एक चार तीन। यजुर्वेद की बात की गई है तो ये आपका हो जाता है तैत्तिरीय ब्राह्मण से संबंधित होता है यजुर्वेद। सामवेद की बात की गई है ये आपका पंचविश ब्राह्मण से संबंधित हो जाएगा, और अथर्ववेद जो है ये गोपथ ब्राह्मण से संबंधित हो जाएगा। इस तरह से ए का आपका हो जाता है दो, बी का एक हो जाएगा, सी का चार हो जाएगा और डी का तीन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा बाईस। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए गए कूट से जो है सही उत्तर भी आपको चुनना है और आपको बताना है सूची एक से सूची दो में कौन सा सही हो जाएगा। सबसे पहले बात की गई है आपकी अशुपति की, तो जो अशुपति है ये आपके संबंधित हो जाते हैं क्या कैसे, ठीक है। ए का हो जाता है आपका दो, परीक्षित ये आपके कुरु से संबंधित हो जाते हैं, और निचछु ये आपके हो जाते हैं वत्स भूमि से संबंधित, और एक हो जाते हैं प्रदोत महासेन ये आपके अवंती से संबंधित हो जाते हैं। इस तरह से ए का आपका दो हो जाएगा और बी का आपका हो जाता है तीन, सी का हो जाएगा चार और डी का हो जाता है आपका एक, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा तेईस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन यहाँ आपको बताना है कौन सा हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा तेईस और इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है ये हमें देखना है। वेदांग ज्योतिष के लेखक का लगध है, ये करेक्ट हो जाएगा। वेदों को सुरती कहा जाता है, सुरती मतलब सुनने वाला कहा जाता है, ये भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। दस राजाओं के युद्ध में भारतों ने पुरोहित विश्वामित्र थे। जो दस राजाओं के युद्ध हुए थे उसमें युद्धों में भारतीयों के जो पुरोहित थे वो आपके विश्वामित्र नहीं थे, तो कौन हो जाते हैं भारत के पुरोहित? तो ये हो जाते हैं वशिष्ठ, ठीक है। ऑप्शन नंबर हो जाता है कर इनकरेक्ट, ये हो जाएगा आपका सी। सोलह सूत्र प्राचीनतम गणित का साक्ष्य है, तो ये भी आपका हो जाता है करेक्ट। आपसे पूछा गया था असत्य, तो सी हो जाएगा जो आपका बिल्कुल असत्य दिया गया है। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा चौबीस, निम्नलिखित कूट का उपयोग कर सत्य कथन का चयन कीजिए। सत्य कथन का चयन का जो है देखना है आपको कौन सा हो जाएगा, और ये संस्कारों से जो है क्वेश्चन दिया गया है। संस्कार आपके सोलह होते हैं, ये आप सभी जानते हैं, और संस्कार से भी एक क्वेश्चन आपका पूछ लिया जाता है आपकी परीक्षा में।
तो बात करने वाले हैं, एक एक करके सभी को देख लेते हैं और उसके बाद दिखाएंगे आपको सोलह संस्कार कौन कौन से होते हैं। सोलह संस्कारों में उपनयन संस्कार जो है क्रम ये ग्यारहवा होता है। ये उपनयन संस्कार से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। इसमें सोलह संस्कार हैं, लेकिन बाकी से क्वेश्चन आपके बहुत कम पूछे जाते हैं, ना के बराबर। ठीक है, ग्यारहवा संस्कार है उपनयन संस्कार, ये आपसे सबसे ज़्यादा पूछा जाता है आपकी परीक्षा में। उपनिषदों की विषय वस्तु की सत्य की खोज दर्शन है, तो ये भी करेक्ट हो जाएगा। एक भी करेक्ट है, दो भी करेक्ट है। ऋग्वेद के तृतीय मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख है, ये इंडिविजुअल आपसे पूछा जाता है क्वेश्चन, गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के कौन से मंडल में है। ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन आपका बनता है। तो ये हो जाता है तीसरे मंडल में हो जाता है ऋग्वेद के, ये भी करेक्ट हो जाएगा। कर्मकांडों के बारे में विस्तृत जानकारी कल्प सूत्र से मिलती है, तो ये भी हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। और ऑप्शन नंबर एक दो तीन चार सारे ही सही हैं, तो ये हो जाता है आपका सी। ठीक है, चारों आपके हो जाते हैं ये करेक्ट। इसके बाद सोलह संस्कार कौन कौन से हो जाते हैं ये भी आपको देख लेना चाहिए एक नज़र, यहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले गर्भाधान आ जाएगा, पुष्पवंशन, सीमंतोन्नयन संस्कार, जातकर्म संस्कार, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नपासन और मुंडन या फिर चूड़ाकर्म जिसको कहा जाएगा, विद्या आरंभ संस्कार, कर्णवेद संस्कार या यज्ञोपवीत संस्कार। ये जो यज्ञोपवीत है इसी को जो है आपका कहा जाता है उपनयन संस्कार। वेदारंभ संस्कार, केशवा केशांत संस्कार, समाप्त वर्तन संस्कार, विवाह संस्कार और एक सोलवा हो जाता है आपका अंत्येष्टि संस्कार जो सबसे बाद में आपका होता है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और दिए गए कूट से सही उत्तर का भी आपको चयन करना है। सूची एक हो जाती है, इधर आपकी सूची दो हो जाती है। और बात करेंगे अष्टाध्यायी के संबंध में, तो ये कहीं ना कहीं पाणिनि से संबंधित हो जाते हैं आपके अष्टाध्यायी। एक का हो जाता है चार और एक का चार केवल एक ही ऑप्शन में दिया गया है जो आपको पता है। ठीक है, बी का हो जाएगा जो महाभाष्य है वो किससे संबंधित हो जाएंगे, तो ये संबंधित हो जाते हैं आपके तीन हो जाएगा बी का। ठीक है, ये पतंजलि से संबंधित हो जाते हैं महाभाष्य। इसके बाद एक हो जाएगा सी का जो है एक हो जाएगा, निरुक्त जो है यास्क से संबंधित हो जाएगा और वार्तिक जो है ये कात्यायन से संबंधित हो जाएगी। ठीक है, ऑप्शन नंबर हो जाता है आपका बी और ये हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। और आज की जो वीडियो है ये हमारी हो जाती है समाप्त। इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। इसकी फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram और WhatsApp चैनल से जुड़ सकते हैं, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। तो चलिए दोस्तों, इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप हमसे जुड़े रहिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।